हेलो फ्रेंड्स, मैं होगा और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana को लेकर किसानों के लिए बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, अब किसान योजना का पैसा लेने के लिए अब किसानों को कृषि अधिकारी के पास नहीं जाना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, किसानों के लिए बड़ी खबर, किसान योजना का पैसा लेने के लिए अब किसानों को कृषि अधिकारी के पास नहीं जाना होगा, अब सब होगा online. तो अब जो है सब काम online होगा, अब कृषि अधिकारी के पास जाना नहीं होगा किसानों को। तो इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, video में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Video अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रिपोर्ट में दिया हुआ है, pm kisan yojana रजिस्ट्रेशन के लिए लेखापाल, कानूनगो और कृषि अधिकारी के पास चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं, जाने नियम। तो pm kisan yojana का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए अब जो है किसानों को लेखापाल, कानूनगो और कृषि अधिकारी के पास चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है, अब जो है सब कुछ online होगा। बीते साल इसके लिए नियम में बदलाव किया गया जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा किसान को इसका फ़ायदा मिल सके। किसान चाहे तो लेखापाल, कानूनगो और कृषि अधिकारी के पास जाकर भी आवेदन कर सकता है या फिर खुद online आवेदन कर सकता है। तो pm kisan samman nidhi yojana का जो है आवेदन किसान लेखापाल, कानूनगो या कृषि अधिकारी के पास जाकर कर सकता है या तो खुद online आवेदन भी कर सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्रधानमंत्री kisan samman nidhi स्कीम के तहत किसानों को सालाना छः हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। बीते महीने ही सरकार ने दो हज़ार रुपये की सातवीं किस्त जारी की है। योजना का जो है सातवीं किस्त कुछ दिन पहले ही जारी हो चुका है। दो हज़ार रुपये किस्त का पैसा सातवीं किस्त किसानों को मिल चुका है। योजना के तहत दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्त के जरिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत किसानों को दिया जाता है। फिर नीचे बताया गया है इस योजना के तहत किन्हें लाभ मिलेगा, इसके लिए पात्रता की शर्त तय की गई है। अगर आप योजना के शर्तों को पूरा करते हैं तो आप इस भी इस योजना का लाभ लेने के लिए योग्य किसान है। हालांकि पात्र होने के बाद आपको इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और फिर लाभार्थी सूची में नाम शामिल होने के बाद ही जो है पैसा ट्रांसफ़र होगा। यहाँ पर आवेदन के लिए आपको लेखापाल, कानूनगो और कृषि अधिकारी के पास चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है होती, बल्कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से खुद online आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट में जाना होगा online आवेदन करने के लिए। तो चलिए आपको pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसमें आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको यहाँ पर न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन जो लिखा हुआ है इसमें आपको क्लिक करना होता है। इसमें जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है। ये जो है इमेज कोड ये वाला यहाँ पर फिल कर देना है। फिर सर्च बटन पर क्लिक करना है। सर्च बटन पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा एक पॉपअप मैसेज आएगा कि उसमें जो है आपका रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है, आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, उसमें येस कर देना है। फिर आपके पास एक फॉर्म ओपन होके आएगा, उसको आपको फिल कर देना है, अपना नाम भरना है, आपका पिताजी का नाम, एड्रेस डालना है, आपका अकाउंट नंबर, उसके बाद आपका ज़मीन का विवरण डाल देना है, खाता नंबर, उसके बाद खसरा नंबर और कितना ज़मीन है वो सारा डिटेल्स आपको डालने के बाद सेव बटन पर क्लिक कर देना है। आपका फॉर्म online हो जाएगा। फिर आपका वेरीफाई होने में कुछ दिन टाइम लगेगा। उसके बाद आपका जो है वेरीफाई होने के बाद, अप्रूव्ड होने के बाद कुछ दिन बाद आपके पास जो है दो हज़ार रुपये का किस्त का पैसा फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार जो है आप online सारा कुछ कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल से। तो ये जो है online करने का प्रोसेस है, आप online कीजिए, आपका जो है फॉर्म अप्रूव्ड हो जाएगा और आपको पैसा मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में बस इतना ही। video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। video अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। आज के इस video में बस इतना ही। Thank.